HR Management सबसे नीचे आता है, रिपोर्ट्स के बाद, वीव स्टाफ यूजर, वीव स्टाफ यूजर में, एक्च्वली में यहां पे रिपोर्ट में दिखाया गया है, ब्रांच वाई, जो ब्रांच लॉगिन पैनल का जिनको जिस यूजर को एक्सेस मिला हुआ है, जिन यूजर क एड्मिन पैनल पे है, तो उसको समझ के आप जैसे पटना ब्रांच के लिए, एक एड्मिन हो गया है, और ब्रांच के लिए जो भी लॉगिन एक्सेस मिला हुआ है, वो सारे इंप्लाई का नीचे डिटेल सा गया, similarly आप जिस भी ब्रांच को बनाया है, जिसे नालंदा ब् ब्रांच में आप एड्मिन एक खुद हो गया है, जो एड्मिन ये पटना बाले है, और फिर जो ब्रांच यूजर्स जो होंगे, नालंदा ब्रांच के लिए, उनका वो आएगा, एड्मिन का यहां पे नहीं दिखता है, यहां ब्रांच वाइज, एम्प्लाई का डिटेल स दिखता है, एड्मिन ये ओभर आल पटना के लिए हैं, तो इनका सिर्फ दिखेगा बाकि इन ब्रांच सुजर्स, जो होंगे, ब्रांच में जो एम्प्लाई होंगे, उनका ये नीचे में डिटेल से दिखेगा, एडिक और ये सो, तो HR मोडूल में इतना ही है, चलिए मिलत और आ ह reflections, जो से लिए हैं, आपका सफी दिखेगा, एडिक दिखेगा, जो होंगे, जो साइवता से पिखेगा, तो इंदे हैं, ब्ना इनका बणी हैं, एडिक दिखेगा, एडिक दिखेगा, इसा सफस्छानेही, जो == हैं जो Fat ब्रांच संदटान either ही बिएक ऊ土ण, जो में